हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। आज हम करने वाले हैं लर्निंग आउटकम्स पर आधारित जो आपकी गैप सामग्री है उसको सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। इसमें हम देखेंगे हिंदी सब्जेक्ट के page no. 1 से लेकर 24 तक, ठीक है। और जो अगली वीडियो होगी यानी अगली जो आपकी एक्सरसाइज होगी उसके हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, तो वहाँ से जाकर आप अन्य वीडियो भी देख सकते हैं, ठीक है, इसके अगली वाली। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक और चलो सब्सक्राइब करें, वीडियो की क्वालिटी इंक्रीज कर लें जिससे आपको क्लियर दिखे, ठीक है बच्चों। चलिए शुरू करेंगे। आई होप कि आपका पुस्तक आपके पास है। देखो सबसे पहले है पाठ 2 आपको दिया गया है कटुक वचन मत बोलो। अगर आपने इस कक्षा 6 में पढ़ा तो आपने देखा होगा कि पाठ 2 पर है कटुक वचन मत बोलो, ठीक है बच्चों। कक्षा 6 में, यदि आप तो अभी साथ में हैं, लेकिन कक्षा 6 में जो आपकी गैप है ना, एक गैप सामग्री है, जो आपका गैप हो गया था पिछले साल, उसी को पूर्ति करने के लिए आपकी ये पुस्तकें जारी की गई हैं, ठीक है। तो देखो बच्चों, पहला क्वेश्चन है मीठी वाणी क्यों बोलना चाहिए। तो बच्चों मीठी वाणी हमें इसलिए बोलना चाहिए, देखो मीठी वाणी से आप लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है आपका कि विलोम शब्द लिखो। तो विलोम शब्द में क्या, प्रेम का हो जाएगा घृणा, कड़वा का हो जाएगा मीठा और मित्र का हो जाएगा शत्रु। क्वेश्चन नंबर 3 है बातन हाथी पाइए बातन हाथी पाँव कहावत के बारे में आप क्या समझते हैं। देखो ज्ञान से भरी बातों से आप सम्मान पाते हैं, लेकिन मूर्खतापूर्ण एवं गलत बातों से आपको अपमान का पात्र होना पड़ता है। तो इधर पात्र लिखा है, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, आपने कभी कड़वी बात पर हुए झगड़े को देखा होगा तो उस घटना का वर्णन लिखिए। तो देखो एक बार हमारी कक्षा के सहपाठीगण कड़वी बोली के कारण एक दूसरे से झगड़ पड़े। तब शिक्षक ने आकर समझाया और बताया कि गलत तरीके से बोलना हमें दुख का, गलत तरीके से बोलना हमेशा दुख का कारण बनता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन अभ्यास क्रमांक 3, उदाहरण आलेख के आधार पर निम्न प्रश्नों, प्रश्नों का निर्माण करिए, ठीक है बच्चों, प्रश्नों का निर्माण करना है। तो देखिए प्यारे बच्चों, इसमें हमें करना क्या था कि हमें करना था इसमें कि इस तरह से प्रश्न बनाने थे इस पाठ को पढ़कर, ठीक है, प्रश्नों का निर्माण करना था, ठीक है। देखो आप इस तरह से लिखेंगे। पहला है जैसे कड़वी बात बोलने से आप किसके पात्र होंगे। इधर जो आपने जो इधर रफ कार्य है ना, उधर लिखेंगे किसकी, तो हो जाएगा किसके पात्र होंगे, ठीक है। एक प्रश्न बन गया। दूसरा बनाएंगे कड़वी बातों से क्या उत्पन्न होता है, तो यहाँ पर लिखेंगे आप क्या, ठीक है। कड़वी बातों से क्या पैदा होता है, तो यहाँ लिखेंगे क्या, ठीक है बच्चों। यहाँ पर जो आज बीच की जगह छूटी हुई है, कड़वी बातें दूसरों को क्या पहुंचाती हैं, तो क्या, क्या, क्या और किसकी, ठीक है बच्चों। इस तरह से आपके जो प्रश्न हैं वो कंप्लीट बन जाएंगे। बाकी आप एज वेल एज लिखेंगे, बस यहाँ पर क्या, यहाँ पर क्या और यहाँ पर क्या और यहाँ किसकी, ठीक है, इतना करेंगे और बाकी आप कंप्लीट कर देंगे।
अगला होगा आपका पाठ्य सामग्री और पाठ तीन। कक्षा छः में ही पाठ तीन है। पाठ तीन का नाम है, सॉरी पाठ तेरह का नाम है बसंत, ठीक है। यदि आपने कक्षा छः में पढ़ा है तो वहाँ पर है। पहला प्रश्न दिया गया है कि सूची बनाइए, तो सूचियों में हमको फलों के नाम लिखना है। तो चंपा, चमेली, गेंदा, गुलाब और कमल फलों के नाम दिए गए हैं। पक्षियों के नाम में गौरैया, बतख, तोता, नीलकंठ, कोयल दी गई है। जानवरों के नाम में बिल्ली, कुत्ता, गाय, बकरी, घोड़ा। वृक्षों के नाम में बरगद, नीम, पीपल, आम, जामुन। ऋतुओं के नाम पर शरद ऋतु, बसंत ऋतु, शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु और हेमंत ऋतु दी गई है, ठीक है। अभ्यास क्रमांक पाँच, अभ्यास क्रमांक पाँच में आपसे कहा गया है बसंत का किस पर क्या असर हुआ। तो देखो बच्चों, फूल क्या हुए, सब खिल उठे, पागल मन झूम उठे, डाली पर डाले फिर झूले थे और मयूर संग मोर भी नाचा था। तो ये जो है फर्क पड़ा है किससे, बसंत के आने से, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन हम देखेंगे। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि मूल्यांकन वन चित्र, शिक्षक मेंटर गतिविधि और निर्विधि। आई होप कि आपने ये पढ़ लिया होगा। अब इस चित्र को देखकर, तो चित्र के आधार पर पांच वाक्य जो है इस प्रकार दिए गए हैं। पहला है मोर पंख फैलाकर नाच रही है, दूसरा है हिरण विचरण कर रही है, तीसरा है पक्षी आसमान में उड़ रहे हैं, फूल खिल उठे हैं और वातावरण हरा भरा है। अगला है कि पर्यावरण, पर्यायवाची पक्षी, वो सॉरी पर्यायवाची शब्द लिखिए दो दो। तो पक्षी का हो जाएगा खग और बेहग, प्रातः का प्रातः भोर सुबह, और मोर का हो जाएगा मयूर, ठीक है मयूर, ठीक है, और पक्षीराज क्या हो जाएगा, पक्षीराज, पक्षीराज मोर का, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखो अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है क्वेश्चन नंबर पाठ दो, कटुक वचन मत बोल, ठीक है। कटुक वचन मत बोल में क्या कहा गया है कि हम्म, प्रयोग के आधार पर शब्द, शब्दों के दो मुख्य भेद हैं, एक तो है आपका विकारी और एक है बच्चों अविकारी, ठीक है। किसके शब्दों की याद रखना, ठीक है। एक विकारी है, विकारी की परिभाषा आपको दी गई है तो आप उसमें नोट करें, और अविकारी की परिभाषा भी दी गई है। विकारी शब्द भी कहलाते हैं जिनका, जिन पर प्रभाव पड़ जाए, किसका, लिंग वचन और कारक का, ठीक है, जो चेंज हो सकते हैं, और जिन पर प्रभाव कुछ भी ना पड़े लिंग वचन और कारक के, वे अविकारी शब्द हैं, ठीक है। उसी के आधार पर हमको भरना है। निम्नलिखित रिक्त स्थान अविकारी शब्द भरिए। तो पहला है मेरे साथ और भी लोग आए हैं। अब भी शब्द जो है इस पर किसी का भी असर नहीं पड़ने वाला, ये भी है तो भी ही रहेगा, ठीक है। दूसरा है वहाँ जाना मना है क्योंकि वहाँ शिकारी कुत्ते घूमते हैं, हमें आज विद्यालय जाना चाहिए, कल रविवार का दिन है, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज में आपको नारियल का बगीचा पार्ट चौदह जो कक्षा छः में आपके वर्णित है वो दिया गया है, और इसी के आधार पर जो है आपको क्वेश्चन आंसर भरनी है, ठीक है। निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर स्वयं की यात्रा का वर्णन कीजिए। तो आपको बताना है कि आप कहीं घूमने वगैरह गए हैं तो उसका आपको बताना है। तो स्थान का परिचय सबसे पहले दीजिए। तो स्थान का परिचय से मैंने अपना भरा है, आप भी भर सकते हैं। स्थान का परिचय है मैसूर कर्नाटक, मैं मैसूर गया हूँ घूमने के लिए। लोगों का रहन सहन कैसा है, तो लोगों का रहन सहन बहुत ही सभ्य है, उत्तर भारत से अलग है, ठीक है।
लोगों का खान पान कैसा है? तो लोगों का खान पान अच्छा है, वहाँ चावल से निर्मित खाद्य पदार्थ अधिक खाए जाते हैं, ठीक है। अगला पेज है आपका कि प्राकृतिक वातावरण कैसा है वहाँ का। तो प्राकृतिक वातावरण सुहावना है, समुद्र से निकटता के कारण हरियाली भी है। मुख्य फसलें क्या हैं? तो रागी, चावल, नारियल, ईख, आलू, गन्ना, सब्जियां आदि मुख्य फसलें हैं। अभ्यास क्रमांक दो, दिए गए आलेख के आधार पर आप नए प्रश्नों का निर्माण करें। आपको इसमें ही प्रश्नों का निर्माण करना है। देखो, प्रश्न पहला तो उन्होंने दिया है, बाकी सब पांच प्रश्न आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं कि नारियल कैसा पानी प्रदान करता है, ठीक है, नारियल की लकड़ी का उपयोग क्या है, नारियल की गरी से क्या बनाया जाता है, नारियल के सख्त छिलकों का क्या उपयोग होता है, नारियल कैसे मौसम में लगता है, ये सब आपको दिए गए हैं। अभ्यास क्रमांक तीन में निम्नलिखित बर्तन शब्दों की वर्तनी शुद्ध करना है आपको, ठीक है। तो बारह आपको दिया है ब्र रक्षों, तो उसे सही हो जाएगा वृक्षों। सब्जी का सब्जी, नारियल का हो जाएगा नारियल, और चमचे का हो जाएगा चमचे, अमृत का हो जाएगा अमृत, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पर। तो नेक्स्ट पेज में आपको क्या दिया गया है, देखिए, अभ्यास क्रमांक वन मूल्यांकन टू, नीचे दिए गए चित्र से निर्देशानुसार प्रश्नों को उत्तर दीजिए। आपको चित्र दिख रहा है, चित्र के माध्यम से आपको प्रश्नों के उत्तर देना है। पहला प्रश्न है, दिए गए चित्र में आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है, लिखिए। तो दिए गए चित्र में हमें नारियल के पेड़, नाव, झोपड़ी, पानी, किनारा, नाविक, घास आदि दिखाई दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, चित्र का प्राकृतिक सौंदर्य किस स्थान का लग रहा है? तो चित्र का प्राकृतिक सौंदर्य जो है समुद्री तट का लग रहा है, ठीक है। पेज नंबर टेन, दस पर चलते हैं। पेज नंबर दस में क्या कहा गया है आपसे, क्या आप कभी नाव पर बैठे हैं? यदि हाँ तो उस आनंद का वर्णन कीजिए। देखो, हाँ मैं नाव में बैठा हूँ। एक बार हम प्रयागराज गए थे तो वहाँ हम सबने गंगा नदी में नाव की सवारी की। यदि आपने नहीं की है गंगा नदी की सवारी, सॉरी नाव की सवारी, तो आप लिख सकते हैं नहीं मैंने गंग नाव की सवारी नहीं की और मैं करना चाहता हूँ, ठीक है। आप चलते हैं नेक्स्ट पर, पाठ्य सामग्री पाठ सत्रह, पाठ का नाम है संकल्प। आपको एक कविता दी गई है, ठीक है, कविता के आधार पर आपको ये आंसर भरना है। पहला है, उक्त काव्य पंक्तियों में आए चार विशेषण शब्द लिखिए। तो चार विशेषण होते हैं जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताएं, ठीक है। तो सबसे पहले भरेंगे छोटा, फिर है दुर्गम, फिर सूखना और गतिशील। गतिशील मतलब जो रुके ना, ठीक है। अब जो चार आपने ऊपर भरे हैं, इन्हीं चारों को नीचे आपको बताना है कि किस लिए आए हैं। तो दुर्गम आया है पथ के लिए, तो इधर पथ लिखेंगे आप, ठीक है। क्या भरेंगे? पथ, ओके, पथ नहीं भरेंगे, पथ। छोटा जो है वो आया है उद्गम के लिए, सूखना जो आया है बूंद के लिए, ठीक है, सूखी हुई बूंद, ठीक है। अब चलते हैं हम पेज नंबर इलेवन। तो पेज नंबर इलेवन में आपकी क्या कहा गया है, देखिए पेज नंबर इलेवन में लर्निंग आउटकम एच सिक्स। तो चलते हैं पाठ सामग्री पाठ तीन, हार की जीत। हार की जीत आपने पढ़ी होगी, बहुत ही बढ़िया चैप्टर है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो जरूर पढ़ें। बाबा भारती, उनके घोड़े सुल्तान और खड़क सिंह डाकू की कहानी है, ठीक है। तो अब बताना है किसने किससे कहा। दिए गए आलेख के आधार पर निम्नलिखित वाक्य किसने किससे कही, ठीक है। पहला है, पहला है, मैं आपका दास हूँ, किसने कहा? तो किसने कहा? डाकू खड़क सिंह ने। किससे कहा? बाबा भारती से, ठीक है। यह घोड़ा आपका हो चुका है, तो किसने? बाबा भारती ने। किससे? डाकू खड़क सिंह से। यह घोड़ा आपको नहीं दूंगा, किसने कहा? डाकू खड़क सिंह ने। किससे? बाबा भारती से। मेरा दिल टूट जाएगा, तो किसने कहा? बाबा भारती ने। किससे कहा? डाकू खड़क सिंह से, ठीक है। अब चलते हैं हम पेज नंबर बारह। पेज नंबर बारह में भी एक बचा हुआ है आपका। देखो, इस घटना को किसी से नहीं कहना, तो किसने कहा? बाबा भारती ने। किससे? डाकू खड़क सिंह से। चलते हैं अभ्यास क्रमांक दो, पेज नंबर बारह, ठीक है। साधु के बारे में आपको बताना है, आप क्या जानते हैं। तो देखो, साधु का नाम बाबा भारती था, जो मंदिर के पास कुटिया में रहते थे। उनके पास एक सुंदर बलवान घोड़ा था जिसका नाम सुल्तान था। अगला है, डाकू के बारे में क्या जानते हैं? तो डाकू का नाम खड़क सिंह था। वह इलाके का कुख्यात डाकू था जिसने बाबा भारती के घोड़े को चुराया था। घोड़े के बारे में क्या जानते हैं? तो घोड़े का नाम सुल्तान था, वह बड़ा सुंदर और बलवान था, ठीक है। चलते हैं मूल्यांकन क्रमांक तीन पर। मूल्यांकन क्रमांक तीन, संज्ञा सर्वनाम की पहचान करना है। आपको जो चैप्टर दिया गया है आलेख बाबा भारती वाला हार की जीत, उसी में से। तो संज्ञा शब्द हैं, कौन संज्ञा कहते हैं? किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को या जानवरों के नाम को, ठीक है। तो देखो, संज्ञा शब्द हो गया खड़क सिंह, क्योंकि किसी व्यक्ति का नाम है बाबा भारती, और बकरा क्योंकि जानवर है कोई, ठीक है। तो ये सब तो हो गए आपके संज्ञा। सर्वनाम होते हैं जो संज्ञा या सब सर्वनाम के बदले में बोले जाते हैं, संज्ञा के बदले में उपयोग किए जाने वाले शब्दों को। तो मैं, तुम और इस, ये जो हैं आपके आए हैं पाठ में, तो इसी के आधार पर आप इनको भर दें। पेज नंबर तेरह की बात करते हैं तो पेज नंबर तेरह में अभ्यास चार में दिया गया है आपको, निम्नलिखित शब्दों के आधार पर लोक कथा को पूरा करना है। तो लोक कथा को देखो आप इस तरह से आपको शब्द दिए गए हैं ऊपर, ठीक है, इन्हीं की सहायता से आपको इसको भरना है। हिमालय पर्वत की ऊंची चोटियों के बीच एक साधु रहता था, उसने वहां घोर तपस्या, ठीक है, यहाँ भरना है पर्वत, तो यहाँ भरना है तपस्या की थी। तपस्या के बल पर कई शक्तियां प्राप्त की, उनमें से एक जीवधारियों के रूप धारण करना, उनमें से जो शक्तियां उसको प्राप्त हुई उनमें से एक थी जीवधारियों का रूप धारण करना। एक दिन बैल के रूप धारण कर विचरण करने लगे, एकाएक शेर उनके सामने आया और शेर और बैल का झगड़ा होने लगा। शेर के सामने कभी बैल कभी बछड़ा, कभी गधा और कभी बंदर बन जाता था। शेर यह देखकर आश्चर्यचकित हो गया, अंत में शेर डर कर भाग गया, ठीक है। अब पाठ्य सामग्री है, नेक्स्ट है आपका पेज नंबर तेरह में आपको इसमें आपसे कहा गया है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ नौ नर्मदा की आत्मकथा में एक लोकगीत आया है, उसी को आपको पढ़ना है। तो देखो बच्चों, मैंने तो पढ़ लिया है कक्षा चार की बुक से और आप जरूर पढ़ लें, ठीक है। देखो अभ्यास में क्या कहा गया है, अभ्यास क्रमांक पाँच, पेज नंबर कौन सा है, पेज नंबर है फोर्टीन, ठीक है, चौदह। पहला प्रश्न है, दिए गए लोकगीत को अपने अनुसार गीत और पंक्तियों में रचिए, ठीक है। देखो बच्चों, तो देखिए, पहली जो लाइन है यहाँ से लेकर यहाँ तक है, दूसरी है आपकी नेक्स्ट, ठीक है। तो मैंने यहाँ पंक्ति एक और पंक्ति दो में भर दी है, आप भी भर दें। नर्मदा, ठीक है, नर्मदा मैया ऐसे तो मिली रे, ऐसे तो मिली रे, ठीक। नेक्स्ट है, जैसे मिल गया भाई और बहन रे, जैसे मिल गया माई और बाप रे, ठीक है। इस तरह आप इनको भर सकते हैं। मूल्यांकन फोर में अपने क्षेत्र का कोई एक लोकगीत लिखिए, ठीक है। तो देखो, अपने क्षेत्र का लिखना है, आप अपने क्षेत्र का भी लिख सकते हैं, ये बात याद रखना, ठीक है। तो मैंने लिख दिया है, आज मुझे रघुवर की सुध आई, आगे आगे राम चलत हैं पीछे लक्ष्मण भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लोकगीत किस किस अवसर पर गाए जाते हैं? तो लोकगीत जो है त्योहारों और विशेष अवसरों पर गाए जाते हैं, या फिर फसल कटाई के समय भी गाए जाते हैं, नए वर्ष के दौरान भी गाए जाते हैं। आप दो लाइनें और ऐड कर सकते हैं। पेज नंबर पंद्रह पर चलते हैं। पेज नंबर पंद्रह में आपसे कहा गया है, देखिए पेज नंबर पंद्रह कहाँ पर है आपका पेज नंबर पंद्रह, चौदह पंद्रह, हाँ ये है, देखो। नेक्स्ट है आपका लर्निंग outcomes H six zero nine, पाठ्य सामग्री पाठ बीस कक्षा छः में आपको दिया गया होगा, ठीक है, मुद्रा के रूप में। अभ्यास क्रमांक एक में आपसे कहा गया है, जब रुपया प्रचलन में नहीं था तब लेन देन कैसे होगा होगा, ठीक है। जब रुपया प्रचलन में नहीं था तब लेन देन वस्तुओं के आदान प्रदान से होता था। एक वस्तु लीजिए, दूसरी वस्तु दीजिए। रुपए ने जब कागज का रूप लिया तो क्या लाभ हुए? तो देखो बच्चों, रुपए ने जब कागज का रूप लिया तो लोग वस्तुओं का लेन देन रुपए से करने लगे, ठीक है, यह चेंज हुआ होगा। अगला है, यदि रुपए का प्रचलन नहीं होता तो क्या होता? तो यदि रुपए का प्रचलन नहीं होता तो वस्तु के बदले वस्तु की, वस्तु के बदले वस्तु की प्रणाली होती। वस्तु के बदले वस्तु मतलब वस्तु विनिमय प्रणाली, ठीक है, एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु देते हम। अगला है पेज नंबर सोलह में कल्पना कीजिए कि वर्तमान में यदि धातुओं के सिक्के ही प्रचलन में होते तो क्या असुविधा होती। यदि अगर रुपए के नोट नहीं चलते, केवल धातु धातु के सिक्के चलते, तो यदि धातुओं के सिक्के चलते प्रचलन में होते तो उनको संग्रहित करना कठिन हो जाता, मतलब उनको रखना कठिन हो जाता, इकट्ठा करना, ठीक है। जैसे किसी के पास एक लाख रुपए है तो वो अगर वो कागज़ के नोट है तो उसको एक जेब में ही रख लेगा। यदि एक लाख रुपए धातुओं के सिक्के होते तो आप सोचिए कि आप वो रखता कैसे हो, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में भी कठिनाई होती। वर्तमान समय में आपके पास नगद रुपया नहीं हो तो आप स्कूल का शुल्क किस माध्यम से चुकाएंगे? तो देखो, वर्तमान समय की बात हो रही प्रेजेंट की, तो वर्तमान समय में हम स्कूल बस का शुल्क ई बैंकिंग के माध्यम से चुका सकते हैं, ई बैंकिंग, ठीक है बच्चों, इलेक्ट्रॉनिक मनी, ठीक है, जैसे आप फ़ोन पे हो गया, पेटीएम हो गया, ठीक है, भीम यूपीआई होगा, इस तरह से हम चुका सकते हैं। मूल्यांकन क्रमांक पाँच में आपसे कहा गया है, भारतीय मुद्रा के प्रतीक चिन्ह की तरह निम्नलिखित मुद्राओं के चिन्ह बनाइए। तो देखो, डॉलर आपको दिख रहा है, तो ये डॉलर का चिन्ह है और एन एन मतलब जो जापान की मुद्रा है, ठीक है। चित्र के आधार पर आपको किस देश की मुद्रा का प्रतीक चिन्ह अच्छा लगता है और क्यों? तो देखो, इधर एक चित्र दिया गया है, आपको जो भी चित्र में अच्छा लगता है तो वो आप लिख सकते हैं। मैं, मुझे तो जैसे अपना रुपया जो है अच्छा लगता है तो मैंने लिखा है चित्र के आधार पर हमें भारतीय मुद्रा का प्रतीक चिन्ह अच्छा लगता है क्योंकि हम इसी मुद्रा का उपयोग करते हैं। अगले क्वेश्चन में कहा गया है, चिन्ह दिया गया है एन का प्रतीक चिन्ह किस देश की मुद्रा का है, तो ये जापानी एन है, जापानी मुद्रा का है, ठीक है। हम चलते हैं पेज नंबर अठारह पर। पेज नंबर अठारह लर्निंग आउटकम H six one one, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं पेज नंबर अठारह। पेज नंबर अठारह में आपको दस्तक कहानी जो है दी गई है, बहुत ही बढ़िया कहानी है, अगर आपने नहीं पढ़ी तो जरूर पढ़ें। किसी के साथ यदि हम अच्छा करते हैं बच्चों तो हमारे साथ भी अच्छा होता ही है, इस कहानी के माध्यम से हमें यही पता चलता है, ठीक है। तो प्रश्न नंबर एक कहा गया है कि निम्नलिखित मुहावरों के आधार पर तालिका में खोज कर लिखी, तो निम्नलिखित मुहावरों के आधार, ठीक है। तो देखो पहला है, ये तालिका दी गई है और तालिका में आपको मुहावरे दिए गए, नाक में दम करना, तो नाक में दम करने का अर्थ होता है परेशान करना, कान पकना मतलब कान में दर्द होना, ठीक है, और सीधे मुँह बात ना करना मतलब होता है घमंड करना, ठीक है, घमंड करना। अगला है दिए गए मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करें, जैसे तिल का ताड़ बनाना, तो तिल का ताड़ बनाना का मतलब हो जाएगा छोटी सी बात का तिल का ताड़ बना दिया, मतलब छोटी सी बात का बहुत बड़ा बनाना, ठीक है। कान भरना, वह उसके रोजाना कान भरता है, ठीक है, चुगली करना, ईर्ष्या करना। सीधे मुँह बात ना करना, तो इसका प्रयोग हो जाएगा पड़ोसी के यहाँ कार क्या आ गई, सीधे मुँह बात नहीं करता। नाक में दम करना मतलब पैसों के लिए राजू ने नाक में दम कर दिया, ठीक है। अब चलते हैं हम पेज नंबर, आपकी जी पेज नंबर है कौन सा, ट्वेंटी, ठीक है। पेज नंबर ट्वेंटी, मूल्यांकन सिक्स, पाठ्य सामग्री पाठ छः, विजयगान। इसमें कहा गया है, इसमें विजयगान एक कविता है जो है आपके कक्षा छः में दी गई है, वो लिखी गई है। उपयुक्त दी गई काव्य पंक्तियों में किस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है, तो पहले मैं आपको बता दूं, अनुप्रास अलंकार वह अलंकार होता है जब किसी वर्ण की आवृत्ति दो या दो से अधिक बार हो जाए, ठीक है। जैसे कि चारू चंद की चंचल किरणें खेल रही हैं जलधर में, तो इस पंक्ति में चारू चंद की चंचल किरणें, तो चा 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 चा, तो चा की वर्ण की आवृत्ति दो या दो से अधिक बार हुई, इसलिए अनुप्रास अलंकार है। तो चलिए प्रश्न पढ़ते हैं। तो उपयुक्त दी गई पंक्तियों में किसमें अनुप्रास अलंकार है, तो आपको लिखना है निम्न पंक्तियों में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। समल समल कर चलो बीरबल, इसमें सा सा दो बार आया है, ठीक है। अगला है काव्य पंक्तियों में किस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, तो जो ऊपर की जो लाइन है विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, इसमें जो है आपका अनुप्रास अलंकार का उपयोग हुआ है, क्योंकि वाह वाह, क्योंकि वाह वाह दो बार आए हैं, वाह वाला, ठीक है। अगला है इसमें जो कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत रहुरीत, इसमें जो है दो बार कौन सा है, बा बा बा, तीन बार आया है, ठीक है, बा, इसलिए इसमें अनुप्रास अलंकार है। जंगल ही जीवन है जंगल को मत काटू, तो जा जा जा, जा जो है तीन बार आया है, इसलिए इसमें अनुप्रास अलंकार है। हम चलते हैं पेज नंबर ट्वेंटी वन में, अनुप्रास अलंकार की दी गई अल...
अनुप्रास अलंकार की दी गई पंक्तियों के अलावा भी कोई पंक्तियां लिखिए। तो मैं आपको बताऊं, देखो इसमें लिखा है चारू चंद की चंचल किरणें खेल रही हैं जलथल में, ठीक है, इसमें आप लिख सकते हैं क्योंकि इसमें चा की आवृत्ति हुई है ना। अगला है विजयगान कविता की काव्य पंक्तियां पढ़कर या सुनकर क्या अनुभूति हुई, तो आप इसका लिखेंगे विजयगान कविता की काव्य पंक्तियां पढ़कर हमें त्याग, तपस्या और दृढ़ संकल्प की अनुभूति हुई, ठीक है। अब चलते हैं हम अपन पेज नंबर 22 पर। तो page number 22 learning outcomes H six one four, इसमें पाठ 21 मेरी माँ, बहुत ही बढ़िया चैप्टर है, ठीक है। कहा गया है प्रश्न नंबर 1 में अभ्यास 1, दिए गए गद्य खंड में रेखांकित शब्दों के अर्थ लिखिए। तो अधीर मतलब होता है व्याकुल, अधीर उठना, व्याकुल उठना, किसी काम के लिए अधीर हो गए, है ना। सांतावना मतलब होता है ढांढस बताना, सांतावना देना, ठीक है, कोई जैसे कष्ट में है तो उसको ढांढस बताते हैं। ऐश्वर्य मतलब होता है प्रतिष्ठा, ठीक, ऐश्वर्यवान, प्रतिष्ठावान। भोग विलास मतलब आमोद प्रमोद। उज्ज्वल मतलब होता है सुनहरा, भव्य, ठीक है। Page number twenty four, twenty three पे चलते हैं। 23 में क्या कहा गया है अभ्यास क्रमांक 2 में, दिए गए शब्दों का वाक्य में प्रयोग करें। तो देखो कलंकित, गलत काम करने से व्यक्ति कलंकित हो जाता है। बलिवेदी मतलब होता है त्याग, तो बलिवेदी महान पुरुष की विशेषता है। श्रद्धापूर्वक, श्रद्धापूर्वक ईश्वर को श्रद्धापूर्वक नमन करना चाहिए, ठीक है। सफल मतलब होता है मेहनत ही हमें सफल बनाती है। इस तरह से आप इनका प्रयोग कर सकते हैं। आप और भी कुछ लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप यहीं लिखें। अगला है शब्दकोश के अनुसार आपको उचित क्रम में जमाना है इनको। शब्दकोश मतलब होता है बच्चों क्या कि डिक्शनरी के अनुसार, जैसे पहले क्या आएगा तो पहले आ आएगा, तो मैंने लिख दिया अधीर, ठीक है। आ के बाद आएगा जा, तो वैसे तो आ के बाद खा आता है लेकिन खा वाला तो वर्ण है नहीं, तो क्रम से जमाना था जा जीवन। फिर आएगा धारण, पुत्र, वाणी और सा जो है सबसे अंत में आएगा सफल, ठीक है। अगला है अभ्यास, अभ्यास 1 पेज नंबर 23, ठीक है। तो अभ्यास क्रमांक 1 में करना है उपसर्ग जोड़ के नए शब्द बनाइए। उपसर्ग जो हैं किसी भी मूल शब्द के आगे लगाए जाते हैं और प्रत्यय जो लगाए जाते हैं पीछे, ठीक है। तो तालिका में उपसर्ग कौन कौन से उपसर्ग, एक तो आपको परा उपसर्ग, परा, बी, नी, अनु और अब। देखो मैंने अधीन प्लस परा तो पराधीन हो गया, बी प्लस कार विकार हो गया, नी प्लस दान निदान हो गया, अनुमति, ठीक है, अवनति। तो इस तरह से आप भी भर सकते हैं। हम चलते हैं पेज नंबर 24 पर, ठीक है। Page number twenty four, twenty four में अभ्यास क्रमांक 2 में आपसे कहा गया है नए शब्द से शब्द और उपसर्ग अलग अलग करना है। तो देखो अनुमान में आप क्या लिखेंगे, अनुधनमान, ठीक है, अनु प्लस मान। अपकार में अप उपसर्ग है और उपकार जो है शब्द है। सुजन में सु प्लस जन, प्रतिदिन, अति और अतिशय, ठीक है। अगला है प्रत्यय शब्द जोड़कर नए शब्द बनाइए। बनाना प्लस आवट तो हो जाएगा बनावट, पानी प्लस बाला तो हो जाएगा पानी वाला, दया प्लस लू दयालु, टकराना प्लस आहट टकराहट, सम्मान प्लस इत सम्मानित, दर्शन प्लस ये दर्शनीय, ठीक है। अभ्यास क्रमांक 4, नए शब्द से शब्द और प्रत्यय अलग करिए। तो प्रभुत्व में से आप प्रभु प्लस तत्व, प्रभुत्व, अगला है आपका सजावट प्लस सजावट, सजाना प्लस आवट सजावट, मुस्कुराना प्लस आहट मुस्कुराहट, और फेरी वाला प्लस फेरी प्लस वाला फेरी वाला। आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। अगली वीडियो में मैं आपको इससे आगे के बताऊंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां मैं दे दूंगा, तो वहां से जाकर आप चेक करें। टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से जाकर आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, आपसे टेक केयर।